टेक संबंधी खबरों में दिल्चस्पी रखने वारे लोगों के लिए खुशकबरी है सर्च एंजन गूगल ने एक ऐसा चैलेंज दिया है जिससे आपको 7 करोर रूपे तक काई नाम मिल सकता है गूगल ने अपने I.O. 2021 में Android 12 पब्लिक बीटा जारी कर दिया है 18 मई 2021 को Google ने Android 12 को Redesign User Interface और दमदार Privacy सेटिंग के साथ पेश किया है कुछ फोन में Android 12 इनीशिल बीटा स्टेज में उपलब दे इसका मतलब Android 12 में काफी बग्स हैं इस बज़े से आपको smartphone experience ही नहीं है आपके फोन के functions में भी दिखकता सकती है कुछ बग्स का फायदा उठाकर hackers फोन की security को भी नुकसान पहुँचा सकते है security bugs को report करने पर Android security rewards program के तहत 7 करोर रुपे दिये जाएंगे ये reward उन बग्स को खोजने के लिए दिये जाएंगे जो काफी serious है security researcher जो Google bug bounty program का हिस्सा बनना चाहते हैं उन्हें latest Android 12 beta 1 और Android 12 beta 1.1 को analyze करना होगा ये pixel device के लिए उपलब्ध है Google ने bug bounty program में किस तरह की security खामी को खोजना है वो भी बताया है इन बग्स में AOSP code, OEM code, libraries and drivers, security element code, trust zone OS और module शामिल है इसको लेकर गूगल ने Android security reward program website पर details में बताया है गूगल ने reward amount के लिए category भी बनाया है इसमें pixel Titan M में maximum reward 10 लाग डॉलर तक है security element के लिए 5 लाग डॉलर तक trusted execution environment के लिए 5 लाग डॉलर तक करनल के लिए 5 लाग डॉलर तक और privileged process के लिए 10 लाग डॉलर तक reward दिया जाएगा ये reward इन में serious bucks खोजने पर दिये जाएंगे वीडियो desk अमरुजाला.com अगर आप ये वीडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूले अगर आप फेस्बुक पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें